नमस्कार दोस्तो स्वागत आप सभी का हमारा यूट्यूब चेनल में दोस्तो आज हम सदाबार फूल के क्या-क्या फाइदे हैं हम आपको इस वीडियो में पूरा जनकारी देंगे तो दोस्तो वीडियो पूरा देखें जी हां दोस्तो आप जो वीडियो में देख रहे हैं इस पोदे को आप कभी ना कभी जरूर देखा होगा, देखो इस पोदे को अच्छे से देख लो और पहचाल लो, इस पोदे के नाम है सदाबार और कोई-कोई जागा मैं इसे बारमसे नाम में भी जाना जाता है, तो दोस्तो इसके एक नमबर के फायदे के बारे में अगर बात करेंगे तो चेहरे के खुपसूरत लाने में बहुत लापकारी होता है, तो दोस्तो चेहरे का खुपसूरत लाने के लिए क्या करना है, इसके जो फूल होता है, सफेद वाला ये फूल, इस फूल को सिलबटे में पीस कर उसका पैस्ट बना लो और उस पैस्ट में नारियल का अगल थोड़ा मिला दो और आदा चमच हल्दी का पाडर मिला के अगर पूरे चेहरे में लगाते हैं तो चेहरे दिखने में बहुत ख कमर दर्द का समस्या है या फिर घुटनों में दर्द है तो क्या करना है इसके पत्ते को सिलबटे में पीस कर उसका पैस्ट बना लो और उस पैस्ट में सरसों का अल थोड़ा मिला कर अगर अच्छे से मालिस करते हैं तो कमर दर्द या फिर घुटनों का दर्द दीरे-दीर कम हो जाता है साथी साथ दोस्तों अगर बाल जड़ने का समस्या है बाल पक जाता है सफेद होता जा रहा है तो क्या करना है इसके फूल को सिलबटे में पीश कर उसका रस निकाल लो और उस रस में नारियल का ओल थोड़ा मिला कर अगर बालों में अच्छे से लगाते हैं तो बाल जड़ना बन हो जाता है और सफेद बाल दिरे दिरे काला हो जाता है